पेरे वद्यार्थियों सब तो पहला मेरे चैनल ते तो हड़ा बहुत बहुत स्वागत है जी वद्यार्थियों आई दी वीडियो वीच आपा अठमी क्लास दे इंग्लिश विश्य दे पेपर नूं हल करांगे जी जल्दी ही सारे ही विश्यां दे जो सॉल्ड पेपर हान ओ चैनल ते तानों मिल जानगे इसलिए जेकर तुसी मेरे चैनल नूं हजे तक सब्सक्राइब नहीं किता ते इसनों सब्सक्राइब कर देओ बेल आइकन नूं जुरू पैसका देना तान जो मेरी हरी एक नमी वीडियो दी नोटिफिकेशन तानों मिल सके ते इसनों आहों पेपर हल कर दे हां जी इसनों पहला कोश्चन अपने को इस तरह है जी इस दी विच पहले वीच आप आंसर पढ़ दे है इस दा आंसर है जी अपने को पहले वड़े दा आंसर है सॉइल सॉइल मीन मिटी नेक्स अपने को है जी सेकेंड वार दा की आंसर आएगा जी विच टाइप आफ सोर्स इस सॉइल सॉइल किस तरह दा सोर्स है ते इस दे दो आप्शन आपन देते हुए हैं renewable जा non-renewable resources इस दा answer आएगा जी अपने को renewable source तीसरा है जी अपने को तीसरा question factor affecting the formation of soil जो soil है उस दी formation विच केड़े केड़े factor affect कर दे हन तो ये भी देख़ा पाँ paragraph दे विच्चों ही लब लड़ना है answer जी paragraph दे विच देखो जी अपने को की लिख़ा है केड़े केड़े factors हैं अपने को तो ये तो अपने को start करना है our parent rock climate plants and other creatures तो ये इस दा answer आजाएगा जी अपने को next question अपने को है 85% of Indian population is engaged in the agriculture and related occupations ये आप अदसना है true है जो false है paragraph दे विच देखो किने percent लिख़ा होया है ये 35% लिख़ा होया है तो paragraph दे विच लिख़ा होया है 65% it means ये वाली statement है वो गलत है ये वाली अपने को false है next अपने को है जी 5th question which type of soils are mostly found in India India विच किस तरह दी soil मिल दी है तो इस दा भी answer paragraph दे विच आपने को लिख़ा होया है in India aluble soils, black soil desert soil, red soil and laterite soils are mainly found तो ये पहला आपना जो question है complete हो चुका है जी पांज नंबर बड़ा next अपने को second question है look at the poster carefully and answer the questions तो ये भी questions को आपने को पांज नंबर दा है इस विच आपना poster नू देखके poster दे विचों questions नू अपना find out करना है जो नीचे question देती हैं poster नू देखके उना आपना answer देना है पहला question देखो आपने को है what does the given poster advertise इस poster विच किस दी advertise कीती हुई है तो ये देखको अपने को इस विच तुसी answer लिख देना है 37th India International Trade Fair ये इस दा answer है जी अपने को पहले बड़े question था 37th India International Trade Fair तो इस second question अपने को है इंडिया इंटरनेशनल जो ट्रेड फेर है was held in the month of Dash in 2017 तो ये भी आपना poster विच देख देना केडा मन्थ लिखे होया है तो ये देखो अपने को केडा मन्थ लिखे होया है ये आएगा जी November month next third अपने को है थर्ड question the venue of the trade fair was तो ये venue मतलब किस जगा ते हो रहा है तो ये देखो अपनों जगा भी मिल गई है थे जी प्रगती मैदान न्यू डेली ये अपने को venue है जिस जगा ते अपने को हो रहा है जी जो फेर next है name the corporate website of the trade fair हुन अपना website देखनी है इस picture दे विच देखो अपनों website किते नजर आ रही है तो ये लिखे है www.indiatradefair.com ये इस दी website दा नाम आ गया है चौते दा अपना का answer ये आ जाएगा जी next fifth वाले question दा answer देखो जी किया सकता है who was the organizers of India international trade fair ये organizer दा नाम आपना देखना है ते देखो ये थे organizer दा नाम भी ये लिखिया होया है ये बाड़ा question देखो अपने को इस दा answer आ जाएगा India trade promotion organization ते इस दोने ए हूँन second question भी अपने को complete हो चुका है ते आओ हूँन अपना third question देख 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 है ते नाम आपने को इस दा आ है write down the meaning of these words in Punjabi ये नीचे तिन words लिखे हुए है तिनने words दे आपा meaning देने है पहला word अपने को है shrine shrine दा मतलो हुन दा है पूजा दा स्थान दूसरा है अपने को just just दा मतलो हुन दा है जोश ते तीसरा है अपने को है architect architect हुन दे बिल्डिंग बना हुदे हा न जिसनों आपा पवन निर्मान शास्त्री भी कह देने हा जी ते next हुन आपने को है चौथा question make sentences of the following words ते एक questions हुन आपने को तेन नमबर दा है जी इसनों पहले बड़ा देखो आपने को है लिखा हुए है crippled crippled दा पराता नो meaning पता होना चाहिदा है meaning हुन दा ही अपाहज ते इस दा sentence आपा इस तरह बना सकते हा he was crippled in the war ते के वो war देवेच जुद देवेच हो अपाहज बन गया है जी जहाँ अपाहज हो गया है जी दूसरा अपने को है sweat sweat दा मतलब हुन दा है जी पसीन ना ते इस दा अपाहज इस तरह बना सकते हा sentence he wiped the sweat of his face उसने अपना जो face है face तो जो पसीन ना है पूंचिया next अपने को है जी delight delight दा मतलब हुन दा है पंजाबी दे वेच खुश होना जहाँ खुशी दा महौल होना ते जहाँ खुशी प्रापत करना किसी भी तरह उसनों अपना delight के देने हां जी ते इस दा अपना इस तरह sentence मना सकते हां जी he watched the firework with delight ते आउन सुन आपना next question देख देने जी next अपने को question number five इस दे विच अपने को चार question नजरा रहे हां यह सारे ही questions दे अपने को है जी first वाला question देखो है what is special about भंगडा भंगडा लई special अपने को की है ते इस दा स्मून आ सकता है जी पंगडा is the fork dance of Punjab and full of energy second question अपने को है जी who compiled the holy guru grant sahib ते इस दा अपना लिखना है जी guru अर्जन देव जी the fifth guru of six next अपने को है जी who approaches the owner of the shop ते इस दा अंसर आएगा a boy approached the shop owner third अपने को है जी how much money did the boy have ते इस दा अंसर आएगा जी the boy had 2.37 dollars ते आहों सुन आपां अगला question देखें जी अगरा आपने को एक poem देविच पहला ले आ गया है जी उस paragraph देविच्चों पढ़के आपां उस दे bond ते next अपने को है what is the condition of the book book the condition किस तरह दी है the book are old worn and torn ते next होन अपने को देखें जी next पढ़दे है so next question अपने को इस तरह है जी do as director ये अपने को पांज नमबर दे हैं जी पहला है जी अपने को correct the sentence ते अपने को ए नार option भी देती है हुई यहां इस दे विच की पढ़ना है जी आपां देखो केड़ी option दे विच की पढ़ना है अपां पहला है dash children have dash hands ते इस दे विच सुन पहला अपने को आएगा जी small small children have little hands तूसरा अपने को है जी fill the correct form इस दे विच केड़ी correct form आएगी he dash regularly ते इस दे विच answer आएगा जी walks नेक्स अपने को है जी present continuous दे विच आपां इसनों change करना है जी look लिखा हुआ है ते present continuous दे विच आएगा I am looking for a maid इत्या जाएगा I am looking for a maid नेक्स तून आपने को है जी future simple विच इसनों आपां convert करना है जी future simple दे विच everything dash be perfect ते इत्या जाएगा everything will be will be perfect next अपने को है जी fifth वाला present simple test दे विच टैंस विच इसनों change करना है जी love जाँ loves दे विच आपां एक option चुननी है ते इस दा अंसर रहेगा जी he loves her work ते आओ next दे दिख दे option है the shepherd and his sheep ते paragraph दे विच भी आपनों option है paragraph लिखने इस टून तुसी अबर school library library दे उपर paragraph लिखना है जाहाँ है जी an Indian farmer दे उपर आपना एक paragraph लिखना है ते ये उसी book दे विच विच लर्न का case नों लिख लेना है जी next अपने को है जी translate the following sentences ए sentences नों अपा आँ translate करना है जी पहला English विच लिख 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 है जी the police has not caught the police इसने चोर नू नहीं फड़ेया ते दूसरा अपने को है विद्यार्थी पढ़ रहे हान ते इस दा अंसरा अपने को आ जाएगा इंग्रीश विच स्टूडेंट्स विल भी स्टेडिंग स्टूडेंट पढ़ रहे होनगे स्टूडेंट्स विल भी स्टेडिंग होप सुन तानू सारा ही जो कोशन पर पर अच्छी तरह समय लग गया होएगा ते होन सुन आपा मिलांगे एक नमी वीडियो विच एक नमी जान करी लेके उधों तक लई तन वाद